नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश की राजनीति में विपक्ष के एक बड़े चेहरे हैं, लेकिन उनकी राजनीति में उल्टी गंगा बहती है। माफियाओं को टिकट देना और माफियाओं को संरक्षण देना तो सपा की हिस्ट्री का एक गंदा पहलू है ही। बाकी रिश्वतखोरी, गुंडों को पालना तो बाकी सपा के लिए आम बात है और सपा के नेता भी इस मुद्दे पर इनका सपोर्ट करते आए हैं। लेकिन अब समाजवादी पार्टी के नेता ही समाजवादी पार्टी की इन आदतों से परेशान हो गए हैं और अखिलेश यादव की इन आदतों से तंग आकर अब सपा के दिग्गज नेता सपा से मुंह मोड़ रहे हैं, जिसकी वजह से अखिलेश यादव का पार्टी खत्म होने की कगार पर आ रही है। 2024 के पहले जो वो यूपी में बीजेपी के वोटरों को अपने पाले में कोशिश करने की चाह रहे थे, उन सारे सपनों पर पानी फिर गया है। सपा के बड़े-बड़े नेता सपा का दामन छोड़कर बीजेपी और कांग्रेस में जाने लगे हैं। इनमें से एक नाम है जयंत चौधरी का भी। जी हाँ, जयंत चौधरी ने अपना मुंह अखिलेश यादव से मोड़ लिया है। आज पर्दा उठाएंगे अखिलेश यादव की डर्टी पॉलिटिक्स की वजह से जयंत का अखिलेश को धोखे की। वहीं उन नेताओं के बारे में भी बताएंगे जो सपा का दामन आज नहीं तो कल छोड़ने वाले हैं। और ये कोई छोटे मोटे विधायक नहीं है, बल्कि सपा के जाने माने नेता हैं। तो चलिए पर्दाफाश करते हैं अखिलेश यादव की डूबती पार्टी और पॉलिटिकल करियर का। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पिता की विरासत नहीं संभाल पाए और पार्टी में एक के बाद एक बड़े नेताओं ने उनका साथ छोड़ दिया। इनमें पूर्वांचल और मध्य उत्तर प्रदेश के बड़े राजपूत नेताओं ने पार्टी छोड़कर यह साबित भी कर दिया कि उनका साथ मुलायम से था, न कि अखिलेश यादव से। अमर सिंह हो या फिर रघुराज प्रताप सिंह या अब पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के पूर्व नीरज शेखर, सभी ने एक एक कर अखिलेश से दूरी बनाई और किनारे हो गए। सपा सांसद शफीकुर रहमान बर्क का कहना था कि सपा मुझसे है, मैं सपा से नहीं, और हो ना हो वो भी सपा के दिग्गज नेताओं में से एक है। लेकिन अखिलेश यादव की राजनीति अब बर्क को भी नहीं भा रही है। यही कारण है कि अब बर्क और जयंत चौधरी दोनों ही पार्टी छोड़कर बीजेपी या कांग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं। और तो और अखिलेश यादव के 2024 के सपनों पर पानी फेरने का काम भी कर चुके हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या इसके पीछे अखिलेश की स्ट्रिक्टनेस है या फिर कम समय में ज्यादा ताकत मिलने की वजह से उनके अंदर पनपा अहंकार, जिसने अखिलेश के साथ पार्टी की नैया डुबा दी है।
अखिलेश कहां गलत जा रहे हैं उस पर बाद में खुलासा करेंगे, पहले ताजे मामले की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के बाद समाजवादी पार्टी के साथ ही एक एक करके उनका साथ छोड़कर जाते रहे, लेकिन जयंत चौधरी के नेतृत्व वाली आरएलडी लगातार अखिलेश के साथ मजबूती से बनी रही। लेकिन अब ऐसा लगता है कि आरएलडी भी सपा से अलग रास्ता तैयार करने की तैयारी में है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो जयंत चौधरी की पार्टी में इसे लेकर सुगबुगाहट भी होने लगी है। पार्टी के कुछ वरिष्ठ नेताओं का मानना है कि समाजवादी पार्टी अपने गठबंधन के छोटे दलों का सम्मान नहीं कर पा रही है। सपा मुखिया अखिलेश यादव पर आरएलडी को धमकाने के भी आरोप लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा महत्वपूर्ण फैसलों में गठबंधन दल की राय न लेने को लेकर भी अखिलेश यादव से आरएलडी नाराज है। बताया जा रहा है कि चौधरी चरण सिंह के पदचिन्हों पर चलने वाली ये पार्टी नए सियासी विकल्पों की तलाश में कांग्रेस का दरवाजा खटखटा रही है। Samajwadi Party और आरएलडी ने लगातार दावा किया कि उन दोनों का गठबंधन काफी मजबूत है। साल 2019 से दोनों पार्टियां साथ चुनाव लड़ रही हैं। इस बीच मायावती की बसपा से भी सपा का गठबंधन हुआ, लेकिन चुनाव में पराजय के बाद हाथी ने अलग रास्ता अपना लिया। बीते यूपी विधानसभा चुनाव में अखिलेश ने राज्य के छोटे दलों को एक छत के नीचे लाने की कोशिश की और ओम प्रकाश राजभर की सुबसपा और महान दल के साथ गठबंधन किया। दोनों ही दल सपा का साथ छोड़कर जा चुके हैं। एक रिपोर्ट में भी दावा किया गया है कि सपा की आरएलडी के साथ तनातनी चल रही है और जयंत चौधरी की पार्टी सपा से अलग किसी अन्य विकल्प पर विचार कर रही है। दोनों पार्टियों के बीच दरारें पहली बार निकाय चुनाव के दौरान दिखाई दी। दोनों ही पार्टियां ये दावा कर रही थी कि गठबंधन काफी मजबूत स्थिति में है, लेकिन फिर भी निकाय की कई सीटों पर दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ उम्मीदवार उतारे। आरएलडी के वरिष्ठ नेताओं ने कहा कि पार्टी अब सपा से इतर नया विकल्प देख रही है, क्योंकि इस बड़ी पार्टी को अपने से छोटी पार्टियों की भावनाओं का कोई ख्याल नहीं है। उन्होंने अपने कनिष्ठ सहयोगियों का सम्मान नहीं किया। पार्टी के वरिष्ठ नेता ने नाम न छिपाने की शर्त पर बताया कि हमारे राष्ट्र अध्यक्ष जयंत चौधरी कांग्रेस के नेतृत्व के कांटेक्ट में हैं। हम अपने विकल्प तलाश रहे हैं और अगर सब ठीक रहा तो आने वाले लोकसभा चुनाव में आरएलडी, कांग्रेस और आजाद समाज पार्टी को एक साथ मिलकर चुनाव लड़ते हुए देखा जा सकता है। हाल ही में उत्तर प्रदेश निकाय चुनाव में टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के दौरान दोनों पार्टियों में दरार के पहले संकेत दिखाई दिए थे। विवाद का केंद्र थी मेरठ की मेयर सीट, जिस पर आरएलडी की नजर थी। इस सीट पर अपने उम्मीदवार खड़ा करते समय अखिलेश यादव ने आरएलडी से सलाह नहीं ली और सीमा प्रधान को पार्टी का उम्मीदवार बना दिया। सीमा सपा विधायक अतुल प्रधान की पत्नी है। बताया जाता है कि आरएलडी यहां से अपने उम्मीदवार खड़ा करना चाहती थी।
इसके अलावा एक और घटना जिसने दिखाया कि जयंत और अखिलेश के बीच अब सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, वो निकाय चुनाव के दौरान सपा का 2 मई का चुनावी कार्यक्रम था, जिसमें RLD नेता जयंत चौधरी सपा मुखिया अखिलेश यादव के कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए। हालांकि उस समय RLD ने सफाई दी थी कि अखिलेश के साथ RLD के बाकी नेता तो मौजूद थे, जयंत भी 2 मई को अखिलेश की प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल नहीं हुए थे। इसके अलावा जयंत Karnataka में कांग्रेस नेता सिद्धरमैया के शपथ ग्रहण समारोह में भी पहुंचे थे, जबकि अखिलेश ने इससे दूरी बनाई हुई थी। सवाल है कि सपा से अलग होकर अब RLD किसके साथ जा सकती है? इसका जवाब पार्टी के ही तमाम नेता दे चुके हैं। कुछ का कहना है कि वो योगी आदित्यनाथ के साथ बातचीत करने पर विचार कर रहे हैं। वहीं दूसरी ओर RLD के एक वरिष्ठ पदाधिकारी ने बताया कि जयंत चौधरी की कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से बातचीत चल रही है। कई मौकों पर मीटिंग में सचिन पायलट भी शामिल रहे हैं। वहीं RLD और कांग्रेस के बीच राजस्थान में सीट बंटवारा भी हुआ है। भरतपुर से पार्टी का एक विधायक भी है। इसके अलावा कांग्रेस की सरकार में मुख्यमंत्री बने सिद्धरमैया के शपथ ग्रहण समारोह में जयंत चौधरी का पहुंचना भी बहुत कुछ कहता है, क्योंकि सपा मुखिया अखिलेश यादव ने बिजी होने का बहाना देकर समारोह से दूरी बना ली थी। RLD और सपा के बीच दूसरों को सपा ने सिरे से खारिज किया। सपा के प्रवक्ता राजेंद्र चौधरी ने कहा कि दोनों दलों का गठबंधन पक्का है। बर्क भी लगातार सपा पर निशाना साधते आए हैं। इसका नतीजा ये रहा कि पार्टी को वो निकाय चुनाव में सपोर्ट नहीं करते दिखे, बल्कि निर्दलीय उम्मीदवार को सपोर्ट देने पहुंचे। और सूत्रों के हवाले से अब खबर आ रही है कि अखिलेश यादव सपा सांसद को हर बड़े फैसले से दूर रख रहे हैं। इसी बेरुखी की वजह से बर्क ने एआईएमआईएम का हाथ थामने का मन बना लिया है, क्योंकि काफी लंबे समय से बर्क इसी बात पर अड़े हुए थे कि मुसलमानों के लिए सपा कुछ नहीं कर पा रही है। वहीं मुस्लिम कार्ड खेलने वाली पार्टी एआईएमआईएम के साथ बर्क हाथ मिला सकते हैं। अब सवाल यह है कि कहां गलत हो गए आखिर अखिलेश यादव, क्यों दिग्गज नेता अखिलेश यादव का साथ छोड़ रहे हैं? दरअसल अखिलेश यादव को मुलायम सिंह यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सबसे बड़े सूबे का मुख्यमंत्री बना दिया और पार्टी की कमान उन्हें सौंप दी थी। इसकी वजह से अखिलेश यादव ने पहले दिन से ही अपने चाचा शिवपाल की बेइज्जती की और फिर एक एक कर मुलायम के सहयोगियों को दूर करते गए। बर्क भी इन्हीं में से एक है। अमर सिंह और राजा भैया जो हमेशा मुलायम सिंह यादव के साथ खड़े रहते थे, अखिलेश यादव ने उनको भी अपने साथ नहीं रखा। अब चंद्रशेखर का बेटा नीरज शेखर भी बीजेपी में शामिल हो गया, जबकि चंद्रशेखर और मुलायम सिंह यादव के काफी अच्छे रिश्ते थे। अखिलेश में दिक्कत यह है कि वो बहुत स्ट्रिक्ट है, वो लोगों की बात नहीं सुनते हैं, बल्कि अपने पिता की भी बात उन्होंने कभी नहीं सुनी। यही वजह है कि उनके अहंकार और कम समय में ज्यादा ताकत मिलने से अखिलेश यादव ने लोगों को नजरअंदाज किया।
ऐसे में लोगों ने अपना रास्ता चुन लिया। अखिलेश यादव अगर समय रहते नहीं चले होते तो आने वाले समय उनके लिए ठीक नहीं होगा और 30 साल के लंबा करियर जो भी बाकी है उस पर भी ग्रहण लग सकता है। अब 2024 भी दूर के ढोल है। सपा अपना अस्तित्व ही बचा ले, यही बहुत बड़ी बात है। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।